मित्रों, current affairs के अंतर्गत चर्चा में नामक इस सेक्शन के अंतर्गत हम निरंतर समसामयिक चर्चा में चल रहे उन महत्वपूर्ण प्रासंगिक विषयों या मुद्दों पर चर्चा करेंगे जो सिविल सेवा परीक्षा के लिहाज से अत्यंत ही उपयोगी हैं। साथियों, इस समय कश्मीर समस्या निरंतर ही पत्र पत्रिकाओं में एवं समाचार पत्रों में, उनके आलेखों में चर्चा का विषय बनी हुई है, जिसके कारण अनुच्छेद 370 एवं अनुच्छेद 35 ए भी चर्चा का विषय बने हुए हैं। तो आइए चर्चा में सेक्शन के आज के खंड में हम अनुच्छेद 35 ए एवं अनुच्छेद 370 के विषय में ही चर्चा करेंगे। तो आइए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। पिछले कुछ दिनों में कश्मीर में हलचल बढ़ जाने के बाद एक बार फिर से अनुच्छेद 370 तथा अनुच्छेद 35 ए काफी सुर्खियों में है। दरअसल हाल ही में कश्मीर में बड़ी संख्या में सैन्य बल की तैनाती से सरकार द्वारा अनुच्छेद 370 तथा अनुच्छेद 35 ए पर कदम उठाने की आशंका जताई जा रही है। हाल ही में कश्मीर के लिए 28,000 अतिरिक्त सैन्य भेजने का निर्णय लिया गया था। सरकार ने कश्मीर में वायुसेना तथा थल सेना को हाई अलर्ट पर रखा है। हालांकि सरकार की तरफ से इस संबंध में कोई भी आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है। अभी केवल अटकलें ही लगाई जा रही हैं, परंतु काफी लंबे समय से इन अनुच्छेदों को हटाने की मांग की जा रही है। तो आइए इन दोनों अनुच्छेदों के विषय में जानने का प्रयास करते हैं। सर्वप्रथम आइए अनुच्छेद 35 ए के विषय में जानते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 35 ए जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है। इस अनुच्छेद के अनुसार जम्मू कश्मीर विधानसभा को स्थायी निवासी के बारे में निर्णय लेने की शक्ति दी गई है। उन स्थायी निवासियों को सार्वजनिक सेक्टर में नौकरी, जम्मू कश्मीर में संपत्ति खरीदने की सुविधा तथा अन्य लाभ मिलते हैं। जो व्यक्ति जम्मू कश्मीर का स्थायी निवासी नहीं है वह जम्मू कश्मीर में संपत्ति नहीं खरीद सकता और न ही वह जम्मू कश्मीर में सरकारी नौकरी के लिए ही योग्य है। अब आइए अनुच्छेद 35 ए के निर्माण की पीठिका अर्थात इसकी पृष्ठभूमि को समझने का प्रयास करते हैं। अनुच्छेद 35 ए को भारतीय संविधान में उन्नीस सौ चौवन में शामिल किया गया था। इसके लिए जवाहरलाल नेहरू कैबिनेट की अनुशंसा पर तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी ने आदेश जारी किया था। अनुच्छेद 35 ए उन्नीस सौ बावन के दिल्ली समझौते पर आधारित है।
यह समझौता भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू तथा जम्मू कश्मीर के प्रधानमंत्री शेख अब्दुल्ला जी के बीच हुआ था। इस समझौते के द्वारा जम्मू कश्मीर के निवासियों को भारतीय नागरिकता प्रदान की गई थी। राष्ट्रपति द्वारा यह आदेश अनुच्छेद 370 एक डी के तहत जारी किया गया था। इस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति यदि चाहें तो जम्मू कश्मीर के लोगों के कल्याण के लिए संविधान में कुछ बदलाव भी कर सकते हैं। आइए अब हम अनुच्छेद 370 के विषय में जानें। अनुच्छेद 370 भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के द्वारा जम्मू कश्मीर राज्य को स्वायत्तता प्रदान की गई है। अनुच्छेद 370 के द्वारा जम्मू कश्मीर के लिए निम्नलिखित छह विशेष प्रावधान किए गए हैं। इस अनुच्छेद के द्वारा जम्मू कश्मीर को भारतीय संविधान के दायरे से बाहर रखा गया है। जम्मू कश्मीर राज्य का अपना अलग संविधान है। जम्मू कश्मीर पर केंद्रीय विधानपालिका की शक्तियाँ सीमित हैं। केवल रक्षा, विदेश मामले तथा संचार पर ही केंद्रीय विधानपालिका का नियंत्रण है। राज्य सरकार की सहमति के पश्चात ही जम्मू कश्मीर में केंद्रीय विधानपालिका की संवैधानिक शक्तियों को बढ़ाया जा सकता है। यह सहमति भी अस्थायी होगी। इसके लिए राज्य विधानसभा में प्रस्ताव पारित करना आवश्यक है। शक्तियों के विभाजन के संदर्भ में राज्य संविधान सभा की भूमिका काफी महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद 370 को राज्य संविधान सभा की सिफारिश पर ही हटाया जा सकता है अथवा इसमें संशोधन किया जा सकता है। इस प्रकार चर्चा में सेक्शन के अंतर्गत आज हमने अनुच्छेद 35 ए एवं अनुच्छेद 370 के विषय में जाना। इस सेक्शन के अगले अंक में हम किसी अन्य चर्चित मुद्दे या शब्दावली पर चर्चा करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, अगर आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित, किसी विषय से संबंधित या अन्य तत्संबंधित कोई प्रश्न या समस्या है अथवा अगर आप हमारे द्वारा बनाए गए सभी विषयों के वीडियोस या करंट अफेयर्स के प्रिंटेड नोट्स चाहते हैं तो आप हमारे कार्यालयीन ऑफिशियल नंबर सात चार सात सात शून्य नौ दो शून्य नौ एक या आठ पाँच एक छः नौ पाँच नौ तीन आठ आठ पर कॉल कर या व्हाट्सएप मैसेज कर हमें सूचित करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक अवश्य करें और यदि आपको हमारा यह प्रयास पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर दें और हाँ, बेल आइकॉन अवश्य ही दबा दें जिससे कि आप हमारे आने वाले वीडियोस से अवगत रह सकें।
आप हमसे Facebook के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारे Facebook पेज की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। हमसे सतत जुड़े रहने के लिए कृपया हमारे Facebook पेज को भी लाइक एवं फॉलो करें। मित्रों, कृपया नीचे कमेंट कर अपनी राय अवश्य ही दें, जिससे हम प्रोत्साहित होकर आगे आपके लिए ऐसे ही मार्गदर्शक वीडियोस प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बनाते रहें। साथ ही साथ यह भी बताएं कि अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना पसंद करेंगे। हाँ, टॉपिक प्रतियोगी परीक्षाओं के विषयों से ही संबंधित होना चाहिए। अवान्तर के प्रवेश से बचें। तो मित्रों, मिलते हैं इस खंड की अगली कड़ी किसी नए समसामयिक मुद्दे या नए समसामयिक विषय के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहें, जानते रहें, सीखते रहें और मुझे आज्ञा दें।